वो एकसो पांच घंटे जब पैंसट फीट गहराई में अटकी 36 गढ़ की सांसे वो एकसो पांच घंटे जब दुआ के लिए जुके थे सर उठे थे सब के हाथ वो एकसो पांच घंटे जब न भूख थी न प्यास न थी आँखों में नेन वो एकसो पांच घंटे जब पूरा देश कर रहा था बस सलामती की दुआ वो एकसो पांच घंटे जिस दौरान हर एक की जुबाबर था राहुल को बचाना है तारीक 10 जून दो हजार पाईस जहां चला दुनिया का सबसे बड़ा बोर्वेल रेस्क्यू आपरेशन नमस्कार बहुत स्वागत है आपका मैं हूँ आपके साथ सुम्त शर्माज पूरा एक साल बीथ गया है आज ही के दिन एक नन्ही सी जान 36 गल के एक जिले के गाउं में खुले बोर्वेल में ऐसी फसी थी कि पूरे 105 घंटे तक उसने 36 गल की सासे ही अटका दी थी हम बात कर रहे हैं राहुल साहो की जो अपने जजबे और हिम्मत के बल पर मौत के मौँ से लोटाया आज न्यू जेतीन की तीम फिर पहुची है उसी जग है जहां साल भर पहले चला था सबसे बड़ा पोर्वेल रेस्क्यू आपरेशन हमने जाना है कि अब कैसी है राहुल किसी के भी जहन से आसानी से नहीं उतर सकती। कई फीटक खोदी हुई जमीन, हजारों की भीग और दिन रात एक करके एक नन्ही जान को बचाने की जट तुझे है। दुनिया का सबसे बड़ा पोर्वेल रेस्क्यू आपरेशन जो पूरे 105 घंटे के बाद जब पूरा हुआ तो हर किसी के चेहरे पर सुकून था, खुशी थी और खुद पर ही गर्व भी। देश का सबसे बड़ा रेस्क्यू आपरेशन राहुल को बाहर निकाल लिया गया पोर्वेल से। आज जब घंटों चले इस घटना क्रम को एक साल हो चुका है तो एक बार फिर न्यूज 18 की टीम पहुँची राहुल के पास उसका हाल जानने। हम इस वक्त मवजूद हैं पहुरिद गाउं में और यह वही पहुरिद गाउं है जहां देश का सबसे बड़ा रेस्क्यू चला राहुल को निकालने के लिए 105 घंटा देखिए यह मैं अपने सव्वी राजी निस कहूंगा कि दिखाए यह वही राहुल का घर है और आज ए प्रयास की तारीब कर रहे हैं साथी साथ लोगों की दुआ है जो राहुल हमारे बीज मौजूद है गाउं को पहले पहुरित को कम लोग ही जानते थे लेकिन राहुल की जिस तरह से दुरगटना हुई और उसके बाद इस गाउं को पूरा देश ने जाना बिस्वने जाना और यहां 105 घंटे का सफल रेश्क्यू हुआ और राहुल आज हमारे बीच सबसे बड़ा और सबसे सकस्फूल रेश्क्यू हम राहुल के पास जाएंगे जो दास्तातियों कैसे थी और किस तरह से 105 घंटा बीते बिना राहुल के जब राहुल आया तो उसकी खुसी क्या थी तारीक 10 जून 2020 नियूज 18 ने खबर ब्रेक की थी और इस वक्त एक बड़ी खबर आपको बता रहे हैं जानजगीर चापा से एक मासूम बोर्वेल में गिर गया है बच्चे का नाम राहुल बताया जा रहा है जो हादसे का शुकार हुआ है और पहरीद गाव की ये घटना बताई जा रही है जानजगीर चापा से ये बड़ी खबर आपको इस वक्त बता रही है तब का दिन है और आज का दिन आज राहुल सकुशल है खुश है साथ ही खुश है उसके परिवार के लोग भी दादी, छोटा भाई, छोटी बेहन, मा, हर कोई ऐसे में हमने जाना कि आखर अब कैसी है राहुल की जिन्दगी भगवान के पट्री तूट आस्था और लोगों की दुआओं की वज़ा से आज हमारे बीच राहुल मौजूद है और आप देखिए अभी वह रोज सिवभक्ति करता है और आज भी सिवभक्ति करने के लिए आया है जल चड़ा रहा है और हमारे साथ राहुल का छोटा भा आप शूरू से उसके साथ रहते थे खेलते थे पांथ दिनों तक इतना जिंदगी और मौश से जुद्ता रहा आपको भी डर लगता रहा होगा कैसे मन में ख्याल आता था आपका कि मेरे भाई अगर नहीं निकलेगा तो कहा होगा मेरे भाई जल्दी निकल जाया प्रात्ना करता था हर रोज भगवान से और अब कैसे लगता है यह बताओ मेरे को अब बहुत अच्छा लगता है निकल गया है अब तो वह तो रायपूर में भी पढ़ने लगा है बड़े शूल करते हैं साइकिल चलाता था उलें कृत चलाता था पैल नहीं बैण जाता थैं और पैडल नहीं आज आता था बाऊद बीच वे गोड़ वजवा चला के नहीं कि कैसे पता चला आप पतानी कैसे गीगा अब ममी ढूनी तो बहार पर पहले ठूने चाहिए ना वोना कोला से इधर दर्वाजा दे देता हैं तो अब उधार से घूम के खेज इधर से वो कोला के अंदर आई तो रोने का वाज आए तो धरबौर के पार गए तो देखें ममी इसके बाद मोह बुला चीह हां थे कॉछ आप एक एक पुलिस अधिकारी सब लोग बहुत आप लोगों कीilot कि द। सरकार मदद किया मुक्यमंघ्प भूपेद वगहनलने आपकी मदद किया परहुट एक निकालने में पूरा ने अब खुद मुस्कुराता है और रायपूर में भी अब पढ़ने लगा है कुछ-कुछ बोलने भी लगा है तो जाईर सी बात है राहूल की ये खुसी देखने के लिए पूरा देश बेताप था लोग चाहते थे दुआ कर रहे थे लेकिन 105 घंटे बाद ये राहूल बहादू कि खेलते देख रहे हैं जाहिर है राहूल और उसकी मा के लिए वो दिन उनके जीवन का सबसे मुश्किल और डरावना दिन था हमारी टीम ने राहूल की मा से बात की और जानने की कोशिश की कि आखिर उस दिन क्या हुआ था कैसे राहूल 65 फीट की गहराई में अचानक से स वो दर्ग उससे बहतर कोई नहीं समझ सकता क्योंकि अपने मासुम को अपने बच्चे को 105 घंटे तक बोर बिल में फशे हुए देख रही थी उसकी तड़प को महसूस कर रही थी हम जरूर ये पूछना चाहेंगे कि आखिर वो पल कैसा था बताएंगे कैसा था वो दर्ग अब उस समय की बाद तो बहुत ही दर्दनाग जैसे घटना था मतलब ऐसा मानों की जब नीचे मतलब आत्मा एकदम नीचे चला गया है ऐसे मत पूछो की मतलब बहुत बहुत बड़ा दर्दनाग घटना था कि बोल नहीं पार लगता था कि कुछ गलत नाजानकारी आईग अब बहुत बाद में जानकारी जानकारी तो थी लेकिन हम लोगों ने हल्ला नहीं किया अंदर साप है वेड़क है ये जानकारी आपको कब मिली थी अब राहूल निकलने के बाद ही मिला उसका जनकरी राहूल अक्सर बहुत चुलबूला स्वभाव का है बहुत मस्ती भी करता है अचानक वहां तक कैसे पहुचा और जब गढ़ा खोदा हुआ था तो आप लोग को नहीं लगा कि कही बच्चे गिरी जाएंगी या फी या गढ़ा छोटा था क्या लगा था आपको अब उस समय बच्चा दोनों बच्चे नहीं थे गाओ गय थे उसके बुआ यहां गय थे वहीं 15 दिन हुआ था खोदे हुए और ढ़ा धाके थे लग कर वगे रमढ़ा दिया दुआ से बच्चा नहीं थे रमेब ही ऐसी काम करती थी टेलर काम करती है उसका पाबा भी डेटेंट में काम करता है तो दोनों हर्व अपने अपने और बच्चे नहीं थे तो ऐसे लगा कि कल ढखेंगे, परसो ढखेंगे, रुख गया ओका, फिर बच्चा भी आ गया, एक ही दिन हुआ था, फिर आने के बाद और जो रापा बोलते हैं उसको भी नहीं था, घर में उसको लेने गये थे उसके पापा, उसके आते तक ही अब बच्चा पाता नहीं कैस कैसे चला गया, क्या हुआ, कैसे हुआ, वो ही जाने, अब मैं तो देखी नहीं था, अचानक आपको पता चला जब आप खोजे आवाज आई तब पता चला, तो रो रहा था बहुत जादा, फिर दोटे दोटे आई तो फिर परोसी लोगों को बलाई, चिल आई, बच्चा गिर गया है फिर आने के बाद, और बहुत सारे अब लोग की गटना गटी, तो सबसे पहले हमारी टीम ने, न्यूजेटीन की टीम ने इस ख़बर को दिखाया, उसके बाद सासन पर सासन सभी ने इस मामले को संग्यान में लिया, क्या कहेंगे न्यूजेटीन को लेकर आप आप लोगों की तो बहुत ही इसमें महरवानी है, आप लोगों नहीं होते तो इतना सभी लोगों को पता नहीं चलता, सभी लोगों को दुआ नहीं करते, आप लोगों की तो बहुत इसमें वगदान है, जितना भी अब सासन पर सासन, जिला, अधिकारी, हमारी मुख्य मंत अभी बार बारी घटना होई रही है, बोरविल में कोई ने कोई गिरता है, जनकारी आती है, आप एक ऐसी माह है जिसने ये दर्द सहा है, वो तकलीप वो दवर देखा है, वो बहुत कठीन समय था, हमने भी महसूस किया, तमाम लोग यहां जमीन पर सोते थे, खाने की विवस महसूस किये हैं, ऐसी घटना जीवान में किसी के साथ मत होई, और ऐसी लापरवाही बिलकुल भी मत करें, कि बोर को खोट कर खूला मत रखें, हमसे जो हुआ लापरवाही थोड़ा सा और किसी कोई भी मत करें, आज सब की दुआओं की वज़े से, सरकार के पहल की वज़े पुलिश, प्रशासन, तमाम लोगों के अथक मेहनत की वज़े से, और आज राहूल यहाँ पर है, और ये मुश्कान, ये खोशी इस घर की बता रही है, कि सरकार ने काम अच्छा किया, लोगों ने दुआएं दिल से दी, और यही वज़ा है कि राहूल आज हमारे बीच दूमी में 105 घंटे तक चला, दुनिया का सबसे बड़ा बोर्वेल रेस्क्यू आपरेशन, आज भले ही रेस्क्यू के लिए खोदा गया गढधा पाट दिया गया हो, लेकिन एक साल पहले हुए हाथसे के निशा, अभी भी यहाँ नजर आते हैं हम इस वक्त मौझूद हैं पहरित गाव के ग्राउंड जीरो पर जहाँ पर राहूल का रेस्क्यू 105 घंटे तक चला, आप देखिए दूर दूर तक आपको कुछ चाया नजर नहीं आएगा, यही पेड़ था जो हम मीडिया कर्मियों के साथ, पुलीस कर्मियों का प्रसासन कर्मियों के लिए सहारा था, और अभी भी उसके मलवे हैं, आप देख सकते हैं, अभी भी है, पाटा जा रहा है, कुछ कारी बचा हुआ है, ठीक, यही पर, मैं अपने सायोगी राजिन जी से कहूंगा, दिखाए कि यही पर वो बोर था, और इस बोर को अब पूरी तरह से भर दिया गया है, पाट दिया गया है, लेकिन आप देखिए, रहुल इसी दिवाल से खेलता हुआ, यहां गया था, और अचानक से वो नीचे गिर गया, एक सो पांच घंटे बाद उसे मिला, और यह उसकी दादी है, दादी, रहुल गिरे रही से, वो समय कतकत तकलिफ होत है अब हुआ धी ख़ूजी मोओत होती है, वो घानी बहुत मंल्या भारी दुख फुरही से जला का थे सीम्हा ला भाहिरे, बहुत दू कत्क वे , नीकल ही बेटा ही foundation, कद्क वे I다가 , क.'" जुपनल सबमाइए अब थंगर नाघर, रहे जाए यहाँ दुपनोगा है अब खूफ। रासी तो राइपूर में पढ़ रहा है बढ़िया कैसे राइपूर में पढ़ रहा है तो बहुत अच्छा लगा आप जब एक साथ आप खिलते हैं मस्ती करते हैं और जब यहां था कैसे लगता था आपको किता डर लगता था बहुत अच्छा लग रहे हैं आप क्या बोलोगे एक महिने की भीतर ऐसी जानकारी आती कि कोई फिर बोर मेल में गीर गया है आप क्या कहना चाहोगे ऐसे लोगों के जो बोर खोग खुल सकती है कि खुले में बोर नहीं रखना चाहिए और देखे यह चाहे रीशव हो चाहे रासी हो और अब यह तीनों तरीशव राहुल रासी इन तीनों की जोड़ी है और तीकड़मी है तीनों आप देख सकते हैं तीनों है यह रीशव है यह रासी है और राहुल है यह नटक कि यहां बोर खुदा हुआ है और यही दुरघटना का सबसे बड़ा वजा भी बना था हमारे ड्यूज एटीन से हमारी यह टीम थी वो इसी 40 दिगरी के तापमान पर 6 दिनों तक जम्य रहे पल-पल की खबर दिखाए और सबसे बड़ी बात यही है कि राहुल जब बोर वेल कर रहे हैं धनिवाद ब्यक्त कर रहे हैं और हम राहुल की लंबी उमर की कामना करते हैं कैमरापसर राजेन चौधरी के साथ युगल तिवारी न्यूज एटिर रायपूर 36 गड़ एक सुपाच घंटे केस बोर वेल रेस्क्यू आपरेशन के बाद हर को यहीं दूआ कर रह कुछ मासूम तो खुश किसमत थे लेकिन अधिकाश बच्चों की सासे भर सक कोशिश के बाद भी लौट न सकी माओं की गोद सूनी हुई पिता को जीवन का सबसे बड़ा दर्द मिला तो कई आगन मैंसे खुशियां रूट कहीं कुछ दिन पहले ही मद्परदेश के सीहौ में तीन साल की मासूम जिंदगी की जंग हारी थी तीन सो फीट के गहरे अंधेरे कुए ने आखरकार स्रिष्टी को लील दिया सीहौर की उमीदे टूट गई उसकी स्रिष्टी ने दुनिया को अलविदा कह दिया अपनी मासूम कुडिया रानी को यूँख को देने का दर्द क्या होगा कोई उसकी माबाब से पूछे दिल पर ये ऐसा जख्म है जो नासूर बनकर हमेशा उस काले अधेरे बोरवेल की भयानक याद दिलाता रहेगा तीन सो फीट के गहरे अधेरे बोरवेल में स्रिष्टी का दम हो गया सासों ने उसका साथ छोड़ दिया निकाले जाने से 40 घंटे पहली ही वो दुनिया को छोड़ चुकी थी लापर वाही का ये बोरवेल मासूम बच्ची के लिए कब्र बन गया अब तो सिर्फ इस कब्र से उसकी लाश दिकाली हो सिहोर की मुगावली का बोरवेल हस्ती खिल्खलाती एक नन ही सी कुडिया के लिए कब्र बना अब ये माइने नहीं रखता कि रेस्क्यू ऑपरेशन कितनी देर चला कितनी मशक्कत की गई कितनी तकनीकों का अस्तमाल किया गया माइने ये रखता है कि क्या स्रिष्टी के माबाब का दर्द कभी दूर भो पाएगा आखिर कब तक वोरवेल में बच्चे जिन्दा दफ्न होते रहेंगे तो हर को यहीं दूआ करता है कि कभी ऐसे हाथ से ना हो कई बच्चे खुश किसमत होते हैं लेकिन कई बच्चे काल के गाल में समझाते हैं सीहोर में तीन साल की स्रष्टी जिन्दगी की जंग हार गए थी आएए अब एक नजर उन हाथसों पर मदबर्देश 36 गड़ में हुए बूर वेल हाथसों पर 4 नमबर 2020 को हाथसा हुआ और इस हाथसे में तीन साल के प्रदाद निदम तोर दिया 7 अगस 2020 को भी हाथसा हुआ था इस हाथसे में पास साल की रादिका की मौत हो गई थी 10 जून 2022 को भी हाथसा हुआ था जांजगे चांपा में इसमें सुरक्षित बाहर नकाल लिया था बच्चे को 29 जून 2022 अधरपुर में भी हाथसा हुआ था दीपिंद्र का रेस्क्यू चला था दीपिंद्र के लिए 7 घंटे तक रेस्क्यू किया सकुशल उसको बाहर नकाल लिया गया 29 जून की ये बात थी और वहीं 9 जून 2022 को भी हाथसा हुआ था बैतूर में 400 फीट गहरे बोर्वेल में तनमय गिरा था और उसका रेस्क्यू किया गया लेकिन उसको बचाया नहीं जा सका इसे के साथ हैं हमारी खास पेश्क्रश में तरह हैं नमस्कार नमस्कार